गुरु की साजी नवाजी ममता माई प्यारी साध संगत जी, प्यार से बोलिए जी धन्यकार जी। आओ सतगुरु के प्यारे संत महात्माओं, आशा करता है दास कि आपके परिवार में सब स्वस्थ होंगे और सतगुरु का आप गुणगान कर रहे होंगे। आओ प्यारी साध संगत जी, <clears throat> एक बिल्कुल सात्विक सत्य कहानी जो दास के सामने और दास से जो शेयर की गई कहानी है। आओ प्यारी साध संगत जी, सच्ची कहानी के साथ। दिल्ली समागम था, सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज उस समय मौजूद थे। आओ प्यारी साध संगत जी, दास का और अन्य महात्माओं का बिस्तर के पास ही एक बहन जी जो कि जसपुर की थी, उनका बिस्तर पड़ा हुआ था। आओ प्यारी साध संगत जी, दोपहरी का समय था तो सभी महात्मा आपस में गुणगान करते हैं, जिक्र करते हैं, तो वो बहन जी बोली, और उनके पति भी थे और एक उनका बेटा था। वो बहन जी बोली, ये सदगुरु सच्चा है। आओ प्यारी साध संगत जी, और महात्माओं ने बड़े ध्यान से सुना। बोले, मुझे जो सारे डॉक्टरों ने मना कर दिया था, बड़े बड़े ऊंचे हॉस्पिटलों में मना कर दिया था कि आपके नसीब में कोई संतान नहीं है, आपके कोई शुक्राणु ही नहीं बनते, आपके अंदर ऐसा कोई सिस्टम ही नहीं है जिससे आप माँ बन सको। आओ प्यारी साध संगत जी, महिला नहीं नहीं मानी और उन्होंने रिपोर्टें पर रिपोर्टें कराई। अंत में वो थक करके निराश रहने लगी। आओ प्यारी साध संगत जी, एक माँ का सबसे बड़ा दर्द होता है कि यदि उसे संतान की प्राप्ति ना होती है तो उसे बहुत बड़ी तकलीफ होती है। आओ प्यारी साध संगत जी, समाज उस पर उंगली उठाना शुरू कर देता है। वो महिला कहती हैं कि मैं यूं ही सत्संग से नहीं जुड़ी संत महात्माओं, मेरे जुड़ने का भी एक कारण है। अब मैं उदास रहने लगी तो मेरे पड़ोस में ही एक महात्मा जी रहते हैं, उन्होंने मुझे देखा कि दिन प्रतिदिन उदास रहती हैं, तो उन्होंने मैंने उनसे अपनी सारी बात बताई। तो उन्होंने कहा, बहन जी जसपुर भवन पे आप ये भवन बना हुआ है, आप वहाँ पे आना और रविवार में आना और रविवार के दिन वहाँ पे जा कर के संत महात्माओं से आप सेवा मांगना, जैसी भी वो सेवा बख्शें, और ज़्यादातर आप जोड़ों की चप्पलों की सेवा मांगना। आओ प्यारी साध संगत जी, और फिर करना क्या, उन चप्पलों की जो चरण धूली है संत महात्माओं की वो माथे से लगानी है। आओ प्यारी साध संगत जी, ये प्रेम दीवानी, ये सदगुरु की भक्ति में लीन, यानी इसने विश्वास किया संत महात्माओं की बात पे, और इसने, इस महिला ने वही बोले, मैं वैसे ही चली गई जसपुर, और संडे में जब चली गई वहाँ पे मैंने यानी संत महात्माओं से सेवा मांगी और फिर मैं चरण धूली साफ करती थी चप्पलों को और माथे से लगाती थी। आओ प्यारी साध संगत जी, इस सच्चे पातशाह के लिए कुछ भी असंभव नहीं है, nothing is impossible in this world. आओ प्यारी साध संगत जी, ये सच्चा है। तो प्यारी साध संगत जी, होता क्या है, अब वहाँ पे आशीर्वाद मिलने शुरू हो गए, सदगुरु की कृपा बरसनी शुरू हो गई। कुछ समय के बाद पता ये चला, एक आध साल सेवा करने के उपरांत उन्हें एक बेटे का जन्म हुआ।
अब सारे डॉक्टर आश्चर्य में पड़ गए, मेडिकल साइंस फेल हो गया कि मेडिकल तो बता रहा कि संतान आपके दस जन्म में संतान है ही नहीं। आओ प्यारी साध संगत जी, तो बता रही ये सदगुरु का दिया फूल है। आओ प्यारी साध संगत जी, ये सच्ची घटना उन्होंने हमारे साथ, और एक नहीं कई सारे महात्मा थे। आओ प्यारी साध संगत जी, दास उनका सही पता एड्रेस लेना भूल गया, लेकिन बता रही थी मैं जसपुर साइड की हूँ। प्यारी साध संगत जी, जसपुर जोन में ही हम ठहरे हुए थे। तो कहने का तात्पर्य, जो काम दुआ से हो ना सके, जो काम दवा से हो ना सके, वो काम दुआ से होता है। आज जब सच्चा मुर्शद मिलता है तो बात खुदा से होती है। आओ प्यारी साध संगत जी, यदि हमने ब्रह्म ज्ञान ले लिया, यदि हमने ब्रह्म ज्ञान ले लिया और इटरनल पावर के दर्शन कर लिए तो पूरी तरीके से समर्पित हो जाएं। आपका हर बिगड़ा काम सदगुरु की कृपा से सफल हो जाएगा। आपको बस अरदास करनी है। ये सच्चा पातशाह सुप्रीम है, इटरनल है, अनंत है, कण कण में व्याप्त है। क्या ये एक चींटी को खाने के लिए रिजिक देता है तो आपको नहीं देगा? क्या आप आप नहीं दिखाई देते इसे? आओ प्यारी साध संगत जी, ये सुप्रीम पावर है। उस बहन जी ने जब वो बच्चा डॉक्टरों के पास लेकर के गई और डॉक्टरों ने देखा और रिपोर्टें देखी तो आश्चर्यचकित, यहाँ मेडिकल साइंस फेल है इस निरंकार शक्ति के सामने, आप संतों की कृपा के सामने। आओ प्यारी साध संगत जी, दास आज दास का गला भी कुछ सहयोग नहीं कर रहा है, तो प्यारी साध संगत यही अरदास विनती करेगा, जितने भी संत महात्मा आप जी के चरणों से लगे हुए या ना लगे हुए, सतगुरु सब पे कृपा करे, दतार उनकी झोलियां सुखों से भरते हुए और अपने चरणों में अटूट जीवन भर लगाए रखना, बस इतनी सी प्रार्थना है। और सभी मिलजुल करके विश्वास के साथ सतगुरु के चरणों में सेवा करते हुए आओ प्यारी साध संगत जी, अपने लक्ष्य को प्राप्त होंगे और प्यार से कहेंगे जी धन्य निरंकार जी।